हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आपका जो physics ka paper होने वाला class 12th का, तो इस पेपर को आज हम सॉल्यूशन के साथ पूरा करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आपके सारे के सारे जो पेपर हैं वो आपको इस चैनल पे मिलने वाले हैं। आपके एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी आपको इस चैनल पे मिलेंगे। इसमें देखो आपका जो physics ka paper होगा वो 70 नंबर का होने वाला है, 3 घंटे का आपका पेपर होगा। इसमें देखो स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है वो सेक्शन ए के आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है ना, इनको हम सॉल्यूशन के साथ करने वाले हैं। तो देखो इसमें क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन आपका angle between equipotential surface and electric field line is, मतलब एक्यूपोटेंशियल सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है समविभव पृष्ठ और विद्युत क्षेत्र, तो इसके बीच का जो कोण होता है वो कितने डिग्री का होता है, तो वो कोण होता है, एंगल है वो 90 डिग्री का होता है। उसके बाद देखो अगला क्वेश्चन आपका, the unit of permittivity of free space E zero is, मतलब इसकी जो परावैद्युतांक, निर्वात परावैद्युतांक जो होता है इसकी जो यूनिट क्या होती है, वीमा क्या होती है, इकाई क्या होती है, तो इसकी जो यूनिट होती है वो होती है आपकी सी स्क्वायर एन की पावर माइनस वन एम की पावर माइनस से टू, तो मतलब ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखो अगला जो थर्ड क्वेश्चन है, what is the magnitude of force experienced by a stationary charge when placed in a uniform MAG field. तो इसमें देखो एक विश्राम अवस्था में आवेश को जब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर लगने वाला जो बल है उसका परिणाम क्या होता है। तो इस पे देखो आपका जो फोर्स जो भी लगेगा उसका मान हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहने वाला है। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका फोर्थ नंबर का, what is the number of electrons drifting past a section of a conductor if a ampere current is pass through it for B second. मतलब आपके पास आई का जो मान है वो कितना है, ए एम्पियर है, और टाइम कितना आपके पास है, बी सेकेंड है। तो आपको बता रहा है कि कोई भी, इलेक्ट कोई भी इलेक्ट्रॉन्स है वो, मतलब कोई भी कंडक्टर है तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स की जो नंबर है वो कितने होंगे अगर किसी भी चालक के अंदर ए एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही हो और बी टाइम में हो रही हो। तो इसमें देखो आपके पास क्या इलेक्ट्रॉन की जो संख्या इलेक्ट्रॉन के नंबर है तो वो फाइंड करने के लिए आपके पास देखो वैसे तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पे पावर, इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो कितना होता है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब। अब देखो एन जो होता है, एन जो होता है वो क्या होता है, करंट इंटू टाइम।
करंट इनटू टाइम। अगर हम बात करें कि जो इलेक्ट्रॉन के नंबर हैं तो वो के किसके इक्वल होंगे, करंट इनटू टाइम के इक्वल होंगे। तो यहाँ पे देखो अपने पास क्या है, करंट इनटू टाइम अपॉन क्या हो जाएगा आपका, चार्ज हो जाएगा। मतलब अगर अपने को इलेक्ट्रॉन की जो संख्या फाइंड करनी है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने हैं, तो उसका फॉर्मूला होता है current into time upon charge. तो यहाँ पे देखो करंट का क्या दे रखा है आपको, करंट है वो आपके पास ए है, टाइम कितना है आपके पास बी है, मतलब A upon B into charge आपके पास क्या है, चार्ज मतलब कितना है इलेक्ट्रॉन का। तो अब देखो अपने पास क्या हो गया, मैं इसको वापस से करता हूँ, अपने पास हो गया A into B upon E. अब देखो ई की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, मैंने अभी बताया one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए का मान कितना ले लेते हैं, एक ले लेते हैं, बी का मान भी एक ले लेते हैं, और इसमें हम क्या करेंगे one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन से डिवाइड करते हैं, नाइनटीन है ये, है ना। तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका six point two five into ten की पावर एटीन। आगे बात समझ में, तो इस तरह से आपकी जो संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी, six point two five into ten की पावर एटीन, क्योंकि ये जो नीचे डिवाइड में था वो ऊपर जाएगा तो वो किसका हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, the nuclear model of atom was proposed by, तो ये किसके द्वारा दिया गया था, नाभिकीय मॉडल, तो वो अर्नेस्ट रदरफोर्ड के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा दिया गया था, रदरफोर्ड के द्वारा, रदरफोर्ड। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, a proton and an alpha particle with equal momenta and normal to a uniform magnitude field. उसके बाद their ratio of radii is, मतलब इनकी जो रेडियस जो होती है उनका रेशियो कितना रहेगा। देखो प्रोटॉन और अल्फा कण जिनका संवेग बराबर है, मोमेंटा क्या है, इक्वल है, वे एक समान चुंबकीय क्षेत्र के में लंबवत प्रवेश करते हैं, तो उनकी रेडियस का जो अनुपात है वो कितना रहने वाला है। तो इनकी जो रेडियस जो होती है वो किसके इक्वल होती है, देखो रेडियस होती है वो होती है आर बराबर M V upon Q B, ठीक है। एम वी का मतलब होता है मोमेंटम, ठीक है। तो एम वी जो होता है वो किसके इक्वल होता है, एम वी होता है पी अपॉन क्यू बी के, ठीक है। अब देखो जो आर होती है, आर क्या होता है, डायरेक्टली यूनिवर्सल प्रोपोर्शनल होता है किसके, क्यू के। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखो आर, उसके बाद देखो आर पी मतलब प्रोटॉन की जो रेडियस होती है, आर पी प्रोटॉन की रेडियस होती है वो किसके बराबर होती है, प्रोटॉन की रेडियस होती है वो होती है जो अल्फा पार्टिकल होते हैं ना उनके डिवाइड में होती है। तो यहाँ पे देखो प्रोटॉन की जो रेडियस होती है वो कितनी होती है, टू इलेक्ट्रॉन होती है, और इसकी कितनी होती है, अल्फा पार्टिकल की एक होती है। तो एक से मतलब ये इसको हम रेशियो के अंदर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, टू रेशियो वन हो जाएगा, मतलब ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, an electric lamp is rated at 110 volt and 220 volt supply, find the current flowing through the bulb. तो मतलब इसमें आपको देखो इसमें जो रेटिंग दे रखी है वो 110 वोल्ट है और 220 वोल्ट है। तो इसमें आई की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, इलेक्ट इलेक्ट्रिक करंट जो है उसको आपको फाइंड करना है। तो इसके लिए आपके पास फॉर्मूला होता है आर इज इक्वल टू होता है वी स्क्वायर अपॉन पी। यहाँ पे आप देख सकते हो पी जो होता है, हाँ ये मतलब आपके पास वैसे मेन फॉर्मूला आता है P is equal to V square R M S upon R. तो यहाँ पे आर का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो वी स्क्वायर अपॉन पी हो जाएगा। अब वी स्क्वायर का मान है यहाँ पे 220, मतलब वोल्ट कितना है 220, तो इसका स्क्वायर अपॉन पी का मान कितना है 110। तो इसमें हम पी का मतलब हो गया पावर, ठीक है ना। तो इसका स्क्वायर करेंगे हम 220 का, तो ये आता है four hundred forty eight thousand four hundred, और इसको डिवाइड करना आपको 110 से, तो जीरो से जीरो डिवाइड हो जाएगा। इसमें हम 11 से डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाएगा 440। तो इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा 440। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका, हाँ ये हो गया अपना एट नंबर का। देखो total internal reflection take takes place when light travel from. अब देखो पूर्ण आंतरिक परावर्तन संभव होगा जब प्रकाश जाता है। अब देखो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जैसे आप, आपका जो देखा हुआ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन में क्या होता है, कोई भी प्रकाश की लाइट रे आएगी और वो क्या होगी, किसी सरफेस से टकराएगी और वापस उसी डायरेक्शन में वापस चली जाएगी। मतलब इसमें क्या है कि प्रकाश की किरण है, लाइट रे है, वो इस जो सरफेस के आर पार नहीं होती। तो इसमें आपको दे रखा है कि total internal reflection take place when light travel from. तो कब होता है ये कंडीशन, ये होती है वाटर टू एयर में होती है, मतलब आपका सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखो name the electromagnetic radiation use for viewing objects through haze and fog. मतलब उस विद्युतीय चुंबकीय तरंग का नाम बताइए जिसका प्रयोग कोहरे और धुंध में वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। तो वो कौन सी होती है आपकी infrared infrared ray, infrared ray.
इंफ्रारेड रे होती है, जिसका उपयोग हम करते हैं कोहरे और धुंध के टाइम पे देखने के लिए। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, in the following nuclear reaction, इसके अंदर अब what does X stand for, तो मतलब देखो यहाँ पे क्या है, सी सिक्स इलेवन है और बी फाइव इलेवन है। यहाँ पे बी पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे एक्स के स्थान पे क्या आने वाला है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे एक्स जो है ये क्या है, एक न्यूट्री न्यूट्रिनो है। क्या है, न्यूट्रिनो है, न्यूट्रिनो, ठीक है ना। तो अक्ष के स्थान पे क्या आएगा, न्यूट्रिनो आएगा। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका, the de Broglie wavelength associated with a particles of momentum P is given by, एक कण जिसका संवेग पी है जिससे जुड़ी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का व्यंजन दिया जाता है। तो इसमें देखो क्या होता है, जो तरंग दैर्ध्य होती है मोमेंटम सॉरी वेवलेंथ जो होती है, इसको हम किससे लिखते हैं, लैम्डा से लिखते हैं। तो लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, एच अपॉन पी होता है। एच क्या होता है, प्लांक कांस्टेंट होता है, और पी क्या होता है, एम वी के इक्वल होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, lambda is equal to H upon P आ जाएगा। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, if the intensity of the incident radiation in a photocell is increased, how does the stopping potential vary। मतलब यदि एक फोटोसेल पर पड़ने वाली विकिरण तीव्रता को बढ़ाया जाए तो निरोधी विभव कैसे प्रभावित होगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आपको क्या लिखना है, no effect, no effect on stopping potential, मतलब जो रुका हुआ पोटेंशियल है उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। उसके बाद देखो अगला जो है, given total energy of electron in first excited, given total energy of electron in first excited state of hydrogen atom is equal to minus three point four electron volt, what are the values of kinetic energy and potential energy in this state। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी और जो पोटेंशियल एनर्जी है उसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो देखो इसमें टोटल एनर्जी होती है वो ई इज इक्वल टू क्या होती है, ई इज इक्वल टू होती है kinetic energy, E is equal to होती है kinetic energy plus potential energy.
E is equal to क्या होता है, kinetic energy is equal to poten plus potential energy. तो यहाँ पे देखो आपको क्या दे रखा है, काइनेटिक एनर्जी जो होती है, काइनेटिक एनर्जी वो किसके इक्वल होती है, माइनस ई के इक्वल होती है। तो यहाँ पे देखो आपके पास माइनस तो ये है ही, और ई की जो वैल्यू दे रखी है वो आपको यहाँ पे दे रखी है माइनस के तीन पॉइंट फोर, थ्री पॉइंट फोर। तो इसको यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये कितनी आ जाएगी आपकी थ्री पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगी। उसके बाद देखो आपको क्या फाइंड करना है, पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करनी है। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, माइनस का टू और काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, माइनस का टू और काइनेटिक एनर्जी कितनी है आपके पास, थ्री पॉइंट फोर है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का सिक्स पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगा। आगे बात समझ में, मतलब आपके पास पोटेंशियल एनर्जी होती है वो तो होती है माइनस का टू और काइनेटिक एनर्जी, और आपके पास जो काइनेटिक एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है वो माइनस ई होता है, मतलब एनर्जी माइनस में एनर्जी होती है। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर का, इसमें आप देख सकते हो net charge on a P type semiconductor is, मतलब जो पी टाइप का जो सेमीकंडक्टर होता है उस पर नेट चार्ज है वो कितना होता है। तो इस पे क्या होता है कि ये इस पे कोई भी चार्ज नहीं होता, मतलब ये जीरो चार्ज का होता है, क्योंकि ये क्या होता है, न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल होता है, इस वजह से क्या है इस पे कोई भी चार्ज नहीं होता। उसके बाद देखो अगला जो है, two thin lenses of power plus six dioptre and minus two dioptre are in contact, what is the focal length of combustions. मतलब यहाँ पे आपको कंबशंस की जो कॉम्बिशंस जो है ये यहाँ पे, तो इसकी आपको फोकल लेंथ फाइंड करनी है। तो फोकल लेंथ के लिए क्या होता है, एफ इज इक्वल टू होता है वन अपॉन पी। तो अपने को क्या करना है, पहले पी फाइंड करना है। तो पी के लिए क्या आपके पास पी इज इक्वल टू होता है P one plus P two, P one plus P two. तो यहाँ पे पी वन का मान कितना दे रखा है, प्लस का सिक्स, मतलब सिक्स, फिर प्लस पी टू का मान कितना है, माइनस का टू, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, तो six minus two is equal to क्या हो जाएगा, फोर। मतलब यहाँ पे पी का जो, पी की जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। अब अपने पास एफ क्या होता है, फोकल लेंथ होती है वन अपॉन पी। तो यहाँ पे देखो आपके पास पी का मान आ गया वन, वन तो है ही ऊपर, और पी का मान कितना आ गया, फोर आ जाएगा। तो one upon four, focal length कितनी आ जाएगी, वन अपॉन फोर। या फिर इसको हम लिख सकते हैं वन को फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। ये किस में है, यहाँ पे आपको दे रखा है, देखो जो ये वैल्यू दे रखी है वो किस में आएगी, मीटर में आएगी। मीटर को आप सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये सौ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, हंड्रेड से जीरो पॉइंट टू फाइव, तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा। आगे बात समझ में।
उसके बाद देखो अगले जो क्वेश्चन है आपके ये सेक्शन बी के हैं, इनको आप देख लेना, इनमें अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना, इनका सॉल्यूशन भी मैं आपको करवा दूंगा। ये जो क्वेश्चन है इनके आप स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर इस पेपर की आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Group का, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, तो वो ज्वाइन कर लेना और वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी। इसको आप ध्यान से देख लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, उसका समाधान भी आपका कर दिया जाएगा। देख सकते हो आप, इसमें आपके टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस आने वाले हैं और सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो इनको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। तो सभी स्टूडेंट्स को एग्जाम के लिए best of luck, thank you.